यहाँ पे देखा जाए तो आज के समय हर दूसरी कंपनी Overheating वाले processor का शिकार हो रही है। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ने बड़ी मुश्किल से 8 प्लस जेन वन से इस बीमारी से छुटकारा पा रहे हैं, लेकिन वही ये जो बीमारी है जिसने से अब पकड़ लिया ना, वो है आपकी Apple. क्या कभी आप लोगों ने सोचा था कि Apple के processor में हीटिंग होने लगेगी? बिल्कुल ये चीज यहां पे सामने आ चुकी है। एक बात की जाए तो रेफरेंस के लिए बताए तो मैक्स टेक एक यूट्यूब चैनल है, वो Apple के मैक कंप्यूटर की बहुत अच्छे तरीके से इन डेप्थ टेस्टिंग करते हैं और काफी हैवी वर्कलोड डाल के देखते हैं। जब M1 चिप आई थी तो उसके अंदर क्या अच्छी चीजें क्या खराब चीजें सब उन्होंने बताई थी, और जब m2 चिप का उन्हें लैपटॉप मिला m2 macbook Pro, उसके बाद उन्होंने जब चीजें टेस्ट करी तो पता चला ये लैपटॉप में भयानक गर्मी हो रही है, यानी कि इतनी ज्यादा गर्मी फेंक रहा है जितनी तो M1 से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे। और यहां पे कंसर्न वाली बात आ जाती है कि आखिर Apple क्या कर रही है, क्या उसने processor वाले बिजनेस को थोड़ा ज्यादा तो नहीं ले लिया, क्योंकि खबरें काफी इंटरेस्टिंग आ रही है यहाँ पे। और ये भी बोला जा रहा है कि M सीरीज के जो processor है उनके चक्कर में जो A सीरीज वाले Apple के उन सब की जो डेवलपमेंट होती है ना वो कहीं ना कहीं अफेक्ट कर रही है। तो क्या चल रही है पीछे कहानी, सब कुछ बात करती वीडियो के अंदर। पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना अगर अभी तक नहीं किया है तो। क्या कर रहे हो, कर सकते हो सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं कर रहे है। देखो सबसे पहले मैं आपसे बात कर सकता हूं यहाँ पे कि एग्जैक्टली यहाँ पे जो कहानी चल रही है वो ये थी कि m2 का जो macbook Pro आया था उसके अंदर ऊपर ये स्ट्रेस टेस्टिंग कर रहे थे, यानी कि जो m2 चिप है वो Apple की एंट्री लेवल processor होता है, और वहां पे लोग ये देखने की कोशिश कर रहे थे कि इसको कितना ज्यादा उस पर वर्कलोड डाला जा सकता है कि ये झेल जाए। और उसके अंदर जब उन्होंने 8 के रॉ फाइल को एडिट करने की कोशिश करी तो यहाँ पे जो टेम्परेचर है 108 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। ये चीज काफी ज्यादा खतरनाक हो जाती है क्योंकि अंदर का टेम्परेचर ही 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर का जा रहा है अगर processor का, तो ये काफी खतरनाक बात है। और डेफिनेटली ये चीज यहाँ पे Overheating होती है क्योंकि Apple देखा जाए तो जाना जाता है अपने कूल परफॉर्मेंस के कारण। Apple के लिए ये रहता है कि आप उसमें कितना भी वर्कलोड डाल दो उसमें गर्मी नहीं आएगी, वो ठंडा ही बना रहेगा और आपके सारे काम मक्खन तरीके से कर लेगा। हालांकि Apple की M1 चिप में भी ये था, m2 चिप में भी ये है, लेकिन 8K रॉ जैसी अगर हैवी फाइल यहाँ पे डाल रहे तो ये एक दिक्कत आती है। और उसके बाद पता है क्या रहता है, कुछ समय के बाद इसकी क्लॉक स्पीड जो रहती है वो कम हो जाती है, उसके बाद जो टीडीपी रहता है वो भी कम हो जाता है और अपने आप को थ्रॉटल करता है processor और उस टेम्परेचर को 80-84 डिग्री सेल्सियस तक ले जाता है। उसके बाद जैसी फिर से वर्कलोड इंक्रीज होता है तो फिर से 108 डिग्री सेल्सियस तक ले जाता है। बस ये साइकिल यहाँ पे चलती रहती है। इसका मतलब यहाँ पे कि कंसिस्टेंट वर्कलोड अगर डाला जाए अगर लैपटॉप के processor के ऊपर तो वो वहां पे हीट जनरेट करता है और उसके अंदर थर्मल throttling होती है ताकि processor को कोई डैमेज ना हो। और ये सबसे ज्यादा खतरनाक चीज लगती है Apple के लिए। अब ये देखा जाए तो इसके काफी सारे रीजन है। पहले रीजन तो क्या नॉर्मल आदमी इस चीज का एक्सपीरियंस कर पाएगा?
बिल्कुल नहीं, ये बहुत ही ज्यादा हैवी फाइल को डाला जा रहा है, एट के रॉ फाइल को। और अगर आपको इसकी नॉलेज नहीं तो सिंपल सी भाषा में बता सकता हूँ, एट के इतना ज्यादा रिजोल्यूशन होता है जिसके अंदर आप चार फोर के टीवी फिट कर सकते हो, यानी कि चार फोर के की स्ट्रीम्स। और ये ऐसी चीज है जिसका आमतौर पर लोग यूज नहीं करते, इसका प्रोफेशनल यूज करते हैं और उनके पास प्रोफेशनल ग्रेड की अच्छी मशीनें रहती हैं। लेकिन जब आप किसी छोटी मशीन के ऊपर डालोगे तो इस टाइप की चीजें हो सकती है और ये एक दिक्कत है। लेकिन इससे कंसर्निंग वाली बात यह आती है कि इस टाइप की चीजें पहले नहीं होती थी और अब होने लगी। क्योंकि बात की जाए तो Apple जो वो आज के समय में एम सीरीज वाले processor पर काफी ज्यादा फोकस कर रही है। मतलब दो साल होने को आ जाएंगे Apple M1 को रिलीज हुए, लेकिन इन दो सालों में एम सीरीज में पांच प्रोसेसर्स को निकाल चुके हैं Apple M1, M1 Pro, M1 Max, M1 Ultra और m2। ये पांच processor. इन दो सालों में Apple के आईफोन के कितने processor आए? वेल देखा जाए तो अभी तक एक ही processor आया और एक और आने वाला है। ये एक काफी इंटरेस्टिंग चीज है क्योंकि Apple के अंदर से ये भी पता चला यहाँ पे कि Apple जो वो आज के समय में यहाँ पे Apple के जो ए सीरीज बायोनिक होते हैं ना, उनसे ज्यादा फोकस एम सीरीज के ऊपर कर रही है। इवन एम सीरीज के ऊपर इतना ज्यादा इनका इतना बड़ा फोकस है कि उन्होंने अपनी पूरी वर्कफोर्स यहाँ पे लगा रखी कि Apple सिलिकॉन को और बेटर से बेटर बनाया जाए, जो कि काफी अच्छी चीज है यहाँ पे। लेकिन प्रॉब्लम तब आती कि काफी सारे इंजीनियर्स का कहना है कि वर्कलोड यहाँ पे इतना ज्यादा है कि पिछले कुछ सालों में काफी सारे Apple के इंजीनियर्स ने यहाँ पे छोड़ा है। इस टाइप की कुछ रिपोर्ट्स यहाँ पे सामने आई थी जिससे यहाँ पे देख के ऐसा लगता है कि कुछ ज्यादा ही फोकस किया जा रहा है और जबरदस्ती ज्यादा से ज्यादा चिप्स और इनके ऊपर बनाया जा रहा है कि पूरे के पूरे लाइनअप को यहाँ पे Apple सिलिकॉन के ऊपर डाल दिया जाए, और ये एक दिक्कत है। इसके साथ ही भी पता चला कि Apple के ए सीरीज processor का जो डेवलपमेंट होता है ना, वो भी पीछे खिसक गया है। यानी कि जितने इंप्रूवमेंट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं किसी भी Apple के ए सीरीज के processor से, वो अब उतने ज्यादा बड़े इंप्रूवमेंट यहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि वहां पर भी डेवलपमेंट में कमी आई है। और एक ये भी है कि इस साल से कोशिश भी करने वाली Apple कि जो नॉन प्रो मॉडल होगा आईफोन का, वहां पे एक साल पुराना processor डाल कर दे, जो लेटेस्ट processor आएगा वो उसे प्रो प्रो मैक्स में ही देखने को मिलेगा। ऐसा कुछ करने वाली है यहाँ पे Apple. ये एक काफी इंटरेस्टिंग चीज हो जाती है और देखना है कि आने वाले फ्यूचर में Apple के साथ क्या रहता है, क्योंकि Apple देखा जाए तो M1 चिप के बारे में बात करूं तो वो काफी बड़ा इंप्रूवमेंट था ट्रेडिशनल जो इंटेल और एएमडी वाली चिप्स है, वो इतना बड़ा इंप्रूवमेंट था M1 चिप कि यहाँ पे इंटेल और एएमडी को दोबारा से यहाँ पे काम करना पड़ा। और ये एक रीजन है कि अब इंटेल जो नए processor बना रहा है ट्वेल्व जेन के, उसके अंदर और ज्यादा इंप्रूवमेंट ला रहा है, वो हाइब्रिड आर्किटेक्चर यूज कर रहा है और इस तरीके की टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है कि हीटिंग वगैरह भी नहीं हो, थर्मल्स भी कंट्रोल रहा है, प्लस अच्छी परफॉर्मेंस भी आए और विंडोज में M1 से भी बेटर processor निकाल कर दे। ये चीज यहाँ पे इंटेल यहाँ पे कोशिश कर रहा है, एएमडी भी अपनी जगह लगी हुई है और इन्हीं सब के कारण एक रेस लगी है पूरी processor इंडस्ट्री में, जहां पे आज के समय मोबाइल फोन से ज्यादा डेस्कटॉप लैपटॉप के जो processor होते हैं उनके अंदर इंप्रूवमेंट आ रहा है। इवन ग्राफिक कार्ड्स के अंदर भी काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट्स आपको देखने को मिल रहे हैं और जो नए processor ग्राफिक कार्ड आएंगे उनके अंदर और ज्यादा मैसिव लीप होगा। पिछले कुछ सालों से पीसी मार्केट ठंडा पड़ा था, अब लग रहा है वो यहाँ पे गर्म होने वाला है।
देखते हैं आने वाले टाइम में क्या चीजें रहती है। हालांकि जो Apple जो थी वो पहले Overheating का शिकार नहीं हुई थी processor का, वो अब यहाँ पे शिकार हो गई है। मेरे को क्या लगता है कि यहाँ पे Apple वाले बहुत ज्यादा जल्दीबाजी कर रहे हैं और जहाँ डेस्कटॉप processor लैपटॉप processor बनने की डेवलपमेंट काफी ज्यादा लंबी होती है, टेस्टिंग काफी करनी चाहिए, वो धड़ाधड़ अपने प्रोडक्ट्स निकाल रहे हैं। शायद Apple शायद जल्दीबाजी का यहाँ पे थोड़ा शिकार हो रहा है। बाय the way आप लोग क्या लगता है कि Apple के साथ कहानी क्या है, या फिर आप लोगों का जो ओपिनियन है, प्लीज ये बात मुझे नीचे कमेंट बताना मत भूलना। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.